हेलो गाइस, स्वागत है आपके हमारे YouTube channel study and creation by ghazipuriya पर। तो आज हम आप सबके लिए RO/ARO 2021 में आत्मविश्वास श्रृंखला 4 में vilom Shabd की क्लास लेके आए हैं और आज की क्लास में हम मोस्ट रिपीटेड vilom Shabd लेके आए हैं जो कि हर एग्जाम में पूछे गए हैं और रिपीट हुए हैं कई बार, जिससे पढ़ के आपकी परीक्षा की तैयारी अच्छी हो सके। और आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और हमें ऐसे ही सब्सक्राइब, शेयर और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। ये हमारा लास्ट वीडियो का क्वेश्चन था जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में और देना था और जिसका सही आंसर हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। तो आपका क्वेश्चन था, कृत्रिम का vilom Shabd है। इसके 4 ऑप्शन है, ए बनावटी, बी प्राकृतिक, सी नकली और डी असली। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी प्राकृतिक, कृत्रिम का vilom Shabd है। ऐसे ही हम आपसे हर वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है और जिसका सही आंसर हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में देंगे। पहला क्वेश्चन है, अज्ञ का vilom Shabd है। इसके 4 ऑप्शन है, ए विज्ञ, बी यज्ञ, सी सर्वज्ञ, डी अनज्ञ। तो इसका सही आंसर होगा अज्ञ का vilom Shabd है विज्ञ। ये हमारा RO/ARO प्री एग्जाम 2014 में पूछा गया है। अब बात करते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की। ग्रस्त का vilom Shabd है। इसके 4 ऑप्शन है, ए सुप्त, बी ग्राह्य, सी मुक्त, डी लुप्त। तो ग्रस्त का vilom Shabd होगा ऑप्शन सी मुक्त। ये हमारे RO/ARO प्री एग्जाम 2014 में पूछा गया है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 3, जंगम का vilom Shabd है। इसके 4 ऑप्शन है, ए अगम, बी दुर्गम, सी स्थावर, डी चंचल। जिसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी स्थावर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, उत्कर्ष का vilom Shabd है। इसके 4 ऑप्शन है, ए पतन, बी अपकर्ष, सी अपभ्रष्ट, डी विकर्ष। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अपकर्ष। और ये हमारा RO/ARO मेंस एग्जाम 2013 में पूछा गया है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 5, सगुण शब्द का विलोम है। इसके 4 ऑप्शन है, ए अवगुण, बी अगुण, सी दुर्गुण, डी निर्गुण। इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी निर्गुण। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 6, अध का vilom Shabd है। इसके फोर ऑप्शन हैं ए पूर्ण, बी समाप्त, सी रति और डी खत्म। तो अध का विलोम है ऑप्शन ए पूर्ण। अब हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अमृत का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन है ए अमी, बी अमीय, सी विष और डी मृत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी विष, अमृत का vilom Shabd है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर एट, ये हमारे UPPSC प्री 2017 में पूछा गया है। तो अनुरूप का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन है ए विरूप, बी प्रतिरूप, सी अनुरक्ति, डी व्यतिरूप। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी प्रतिरूप। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर नाइन, अज्ञ शब्द का विलोम है। तो इसका ऑप्शन है ए विज्ञ, बी मूर्ख, सी अनुज, डी अल्प। तो अज्ञ शब्द का विलोम होगा ऑप्शन ए विज्ञ। ये यूपी आर ए आर ओ प्री 2014 में पूछा है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन, अपसरण का vilom Shabd है। इसके फोर ऑप्शन है अभिसरण, बी अवसरण, सी सरण, डी उपसरण। तो अपसरण का vilom Shabd है ऑप्शन ए अभिसरण। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, अत्यधिक का vilom Shabd होगा। इसके फोर ऑप्शन है ए अत्यल्प, बी अत्यधिक, सी अंधिगत, डी अंधिन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अत्यल्प, अत्यधिक का vilom Shabd होगा। ये यूपी टेट एग्जाम 2018 में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, अवनत का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन है ए अवनगत, बी उन्नत, सी नत और डी नवत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी उन्नत। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर तेरह, अभिमानी का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन है ए साहसी, बी स्वाभिमानी, सी निर्भिमानी, डी गौरवशाली। तो अभिमानी का विलोम होगा ऑप्शन सी निर्भिमानी। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर चौदह, अक्षर का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन है ए क्षर, बी वर्णमाला, सी स्वर, डी व्यंजन। तो इसका सही आंसर होगा अक्षर का vilom Shabd है क्षर। ये हमारा यूपीपीएसएस मेंस एग्जाम 2016 और 2011 में पूछा गया है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की और हमारा लास्ट क्वेश्चन, अनुलोम शब्द का विलोम है। इसके फोर ऑप्शन हैं ए सुलोम, बी प्रतिलोम, सी अनुलोम, डी अवलोम। तो अनुलोम शब्द का विलोम होगा ऑप्शन बी प्रतिलोम। और ये हमारा UP R O A R O pre 2010 में पूछा गया है।
ये हमारे आज के वीडियो का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना और जिसका सही आंसर हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो आज का क्वेश्चन है, इनमें से अनुग्रह शब्द का विलोम कौन है? इसके फोर ऑप्शन है ए आग्रह, बी संग्रह, सी ग्रहण और डी विग्रह। तो इसका सही आंसर क्या होगा? और ये एग्जाम ये UP RO/ARO 2010 मेंस में पूछा गया और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर आप ज़रूर ज़रूर कमेंट बॉक्स में दें। Thank you guys. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ऐसी और वीडियो के देखने के लिए हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें।